हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। आइए बच्चों पढ़ते हैं आज का अध्याय पत्र लेखन। मन के भावों को प्रकट करने का सर्वोत्तम साधन पत्र है। इसके द्वारा हम अपनी बातों को दूसरों तक लिखकर पहुंचाते हैं। किंतु आजकल मोबाइल और ईमेल की सुविधा के कारण पत्र भेजने का चलन काफ़ी कम हो गया है। फिर भी शादी के निमंत्रण पत्र, आवेदन पत्र, सरकारी पत्र आदि अभी भी लिखकर ही भेजे जाते हैं। तो बच्चों, पत्र लिखते समय निम्न बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। जैसे पत्र की भाषा स्पष्ट व सरल होनी चाहिए। पत्र में लिखी बात संक्षिप्त होनी चाहिए, यानी कि छोटी होनी चाहिए। पत्र में वाक्य छोटे एवं अर्थपूर्ण होने चाहिए। पत्र में विराम चिन्हों का उचित स्थान पर प्रयोग होना चाहिए और पत्र जिसे लिखना हो उसी के अनुकूल संबोधन और अभिवादन का प्रयोग करना चाहिए। तो बच्चों, आइए पढ़ते हैं कि पत्र के प्रकार कितने हैं। तो बच्चों, पत्र दो प्रकार के होते हैं। अनौपचारिक पत्र, इन पत्रों को व्यक्तिगत पत्र भी कहा जाता है। परिचितों, मित्रों व सगे संबंधियों को व्यक्तिगत पत्र लिखे जाते हैं। इन्हें निजी पत्र भी कहते हैं। और दूसरा है औपचारिक पत्र। ये पत्र उन लोगों को लिखे जाते हैं जिनसे हमारा व्यक्तिगत परिचय नहीं होता, यानी जिन्हें हम नहीं जानते। शिकायती पत्र, प्रार्थना पत्र, विद्यालय के प्रधानाचार्य को पत्र और पुस्तक विक्रेता को लिखे जाने वाले पत्र औपचारिक पत्र होते हैं। तो आइए बच्चों, पत्र लिखने से पहले हम पढ़ते हैं कि उचित संबोधन तथा अभिवादन शब्द तालिका कैसे होती है। तो संबंध है पिता, माता, गुरुजन, बड़े भाई आदि के लिए। संबोधन होगा मान्यवर, आदरणीय श्रीमान, और अभिवादन होगा प्रणाम, चरण स्पर्श, नमस्कार। और अंत में हम लिखेंगे आपका आज्ञाकारी स्नेहाकांक्षी। छोटे भाई, बहन, भतीजे, भतीजी आदि के लिए जब हम पत्र लिखते हैं तो संबोधन होता है प्रिय चरंजीव, चरंजीवी, अभिवादन खुश रहो, प्रसन्न रहो, और अंत में तुम्हारा शुभचिंतक हितैषी। व्यवसायी वर्ग के लिए महोदय, महोदया या श्रीमान, श्रीमती, नमस्ते, नमस्कार, भवदीय निवेदक। अधिकारी वर्ग के लिए श्रीमान, मान्यवर, श्री उत्पद, सादर प्रणाम, नमस्कार। और आखिरी में लिखते हैं प्रार्थी निवेदक। बराबर वाले मित्र या सहपाठी के लिए लिखते हैं प्रिय मित्रवर, नमस्ते सप्रेम, और अंत में तुम्हारा मित्र, तुम्हारी सखी या सहेली। तो आइए बच्चों पढ़ते हैं पत्रों के उदाहरण। सबसे पहले पढ़ेंगे कुछ अनौपचारिक पत्र। पहला उदाहरण है शरद अवकाश में मित्र को घर आने का निमंत्रण पत्र। तो सबसे पहले लिखेंगे हम पता 345 बटा बारह आलमबाग लखनऊ। उसके बाद लिखेंगे दिनांक।
प्रिय मित्र आरव, सस्नेह नमस्ते। मैं तुम्हें काफ़ी समय बाद पत्र लिख रहा हूँ क्योंकि मैं पढ़ाई में व्यस्त था। इस बीच तुम्हारा भी कोई पत्र नहीं मिला। जब से मैं लखनऊ आया हूँ तुम्हें बहुत याद करता हूँ। वैसे तो कानपुर में मेरे कई दोस्त थे, किंतु जैसी मित्रता तुमसे थी वैसी अन्य किसी से नहीं। अगले सप्ताह से शरदकालीन छुट्टियाँ होने वाली हैं, इसलिए तुम लखनऊ आने का कार्यक्रम बना लो। फिर हम दोनों लखनऊ में खूब घूमेंगे। तुम्हारी भी यही इच्छा रही है। शेष सब कुशल है। पत्र का उत्तर शीघ्र देना। आंटी व अंकल को मेरी ओर से प्रणाम। तुम्हारा मित्र अनंत गोयल। अगला पत्र है रक्षाबंधन के सुअवसर पर राखी भेजते हुए छोटे भाई को पत्र। एक सौ चौवन पचपन शाहगंज, आगरा। दिनांक प्रिय भैया स्नेहाशीष। भैया, अगले महीने भाई बहन के स्नेह का प्रतीक रक्षाबंधन पर्व आ रहा है। मैं हर वर्ष किसी तरह इस बार भी आगरा आना चाहती थी, परंतु किसी कारणवश मेरा आगरा आना संभव नहीं है। अतः मैं तुम्हें पत्र द्वारा राखी भेज रही हूँ। रक्षाबंधन के पावन दिन इसे अपनी कलाई पर बाँध लेना। राखी के इस सूत्र के साथ तुम्हारी बड़ी बहन का प्यार व आशीर्वाद बंधा है, जो जीवन में आने वाली हर कठिनाई से तुम्हारी रक्षा करेगा। अपनी पढ़ाई खूब मन लगाकर करना और साथ ही अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना। मम्मी पापा और मेरी तरफ से तुम्हें ढेर सारा प्यार। तुम्हारी बड़ी बहन नव्या। आइए पढ़ते हैं अगला पत्र, जो है बड़े भाई को परिवार की कुशलता बताते हुए पत्र। ए बटा चौबीस, मनकापुर, नागपुर, दिनांक। आदरणीय भैया, बच्चों एक बात ध्यान रखिए, जो ऊपर हम पता लिखते हैं वो हम वो पता लिखते हैं जिसको हम पत्र भेज रहे हैं। आइए पढ़ते हैं आगे। आदरणीय भैया नमस्ते। यहाँ पर सब स्वस्थ व आनंद से हैं और आपकी कुशलता की कामना करते हैं। बहुत दिनों से आपका कोई पत्र नहीं मिला, जिससे मम्मी पापा कुछ चिंतित हैं। मेरा पत्र प्राप्त करते ही आप अपनी कुशलता की सूचना देना। आपका अनुज विक्रांत। तो बच्चों ये थे कुछ उदाहरण अनौपचारिक पत्र के। आइए पढ़ते हैं अब कुछ औपचारिक पत्र। पहला पत्र, अवकाश प्राप्ति हेतु विद्यालय के प्रधानाचार्य को पत्र। श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, डीपीएस कानपुर, दिनांक। दिनांक आप वो लिखेंगे जिस दिन आप पत्र लिख रहे होंगे। विषय, दो दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। तो बच्चों औपचारिक पत्र में हम विषय जरूर लिखेंगे। मान्यवर, सविनय निवेदन यह है कि मेरे चाचा जी के बेटे की शादी बांद्रा में है। हम सब सपरिवार उसमें जा रहे हैं, अतः दो दिन में विद्यालय नहीं आ पाऊंगा। आपसे निवेदन है कि मुझे 21 नवंबर व 22 नवंबर दो दिन का अवकाश प्रदान करें। आपकी अति कृपा होगी। आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या मिताली शर्मा, कक्षा पाँच ब।
अगला पत्र है प्रधानाचार्य को स्थानांतरण प्रमाण पत्र के लिए प्रार्थना पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, M G public school, Moradabad. आगे लिखेंगे दिनांक। विषय है स्थानांतरण प्रमाण पत्र के लिए प्रार्थना पत्र। महोदय, सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय की कक्षा पाँच ए का छात्र हूँ। मेरे पिताजी का स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफ़र मुरादाबाद से वाराणसी हो गया है। हम सपरिवार वाराणसी जा रहे हैं। अतः आपसे अनुरोध है कि आप मुझे स्थानांतरण प्रमाण पत्र देने की कृपा करें। इस कार्य के लिए मैं आपका अत्यंत आभारी रहूँगा। धन्यवाद। आपकी आज्ञाकारी शिष्य प्रवीण, कक्षा पाँच ए। आइए बच्चों पढ़ते हैं अगला पत्र जो है बिजली का बिल अधिक आने का शिकायत पत्र। सेवा में अधिशासी अभियंता विद्युत आपूर्ति खंड ग्वालियर। दिनांक। विषय है अधिक बिल आने के संबंध में। महोदय, निवेदन यह है कि हमारे घर के बिजली के बिल में देय धनराशि सत्रह सौ रुपये दिखाई गई है। सामान्य रूप से मेरा बिल 800 से 900 रुपये के बीच आता है। लगता है मीटर रीडर या कार्यालय द्वारा गलती से यह बिल भेजा गया है। अतः आपसे अनुरोध है कि इस विषय में उपयुक्त जांच कराकर उचित कार्रवाई करें। भवदीय बलवीर मल्होत्रा 421 अंसारी रोड। तो बच्चों, इस प्रकार से हम पत्र लिखते हैं, चाहे वो पत्र औपचारिक हो या अनौपचारिक। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।